नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं वन इंडिया, मैं हूं आपके साथ प्रशांत शर्मा। आईपीएल का महा ऑक्शन शुरू होने में अब बस 11 दिनों का ही समय रह गया है। ऐसे में सभी टीमों की नज़र ऑक्शन में बड़े खिलाड़ियों पर होगी। अभी तक सभी फ्रेंचाइजियों ने अपने बैलेंस के मुताबिक खिलाड़ियों की सूची तैयार कर ली होगी जिन पर ये टीम्स अपना पैसा लगाना चाहेगी। मगर कुछ चुनिंदा खिलाड़ी ऐसे भी होंगे जिनके लिए सभी फ्रेंचाइजियों के बीच होड़ देखने को मिलेगी अपनी टीम में शामिल करने के लिए, जिनमें से एक नाम पूर्व भारतीय खिलाड़ी Aakash Chopra ने भी बताया है। Aakash Chopra ने मुंबई इंडियंस के पूर्व बल्लेबाज ishan kishan को इस साल Mega Auction में बिकने वाला सबसे महंगा सलामी बल्लेबाज बताया है। Aakash Chopra ने ishan kishan के बारे में बात करते हुए कहा, मेरी राय में ishan kishan IPL 2022 के ऑक्शन में सबसे महंगे बिकने वाले ओपनर होंगे। वो वास्तव में सबसे महंगे प्लेयर भी हो सकते हैं। या तो वो ishan kishan होंगे या फिर श्रेयस अय्यर, इन दोनों में से कोई एक सबसे महंगा खिलाड़ी बिक सकता है। अगर ishan kishan होते हैं तो मुझे कोई भी हैरानी नहीं होगी। बता दें कि इस साल ऑक्शन में ishan kishan का बेस प्राइस 2 करोड़ रुपए रहने वाला है। उन्हें इस साल आईपीएल में खेलने वाली नई फ्रेंचाइज अहमदाबाद ने भी अपनी टीम में शामिल करने का प्रस्ताव रखा था, लेकिन उन्होंने ऑक्शन में जाना सही समझा क्योंकि ishan kishan का मानना है कि उन पर इस महा ऑक्शन में अच्छी खासी बोली लग सकती है। पिछले महा ऑक्शन में ishan kishan को मुंबई इंडियंस ने 6.8 करोड़ रुपए देकर अपनी टीम में शामिल किया था, जिसके बाद उन्होंने मुंबई की टीम के लिए रनों का अंबार लगा दिया था। इस साल ishan kishan चाहेंगे कि उन्हें इससे ज़्यादा रकम दी जाए किसी भी टीम में शामिल होने के लिए। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।